लास्ट छह महीने रहे हैं और इस छह महीने में अगर आपको सबसे स्ट्रॉन्ग मेहनत करनी है बेटा, तो आपको अपना एक टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। जब तुम एक टाइम टेबल बना के पढ़ते हो ना, तो तुम्हें प्रॉपर, तुम्हें तुम्हारे माइंड को एकदम क्लियर होता है कि यार इस टाइम पे मुझे ये चीज करनी है। तो एक तो आप गिल्ट फ्री रहते हो क्योंकि यस आप एक टाइम टेबल फॉलो कर रहे हो, आपको पता है कि इस टाइम पे आपको बायो पढ़नी है, इस टाइम को आपको फिजिक्स पढ़नी है, इस टाइम को आपको केमिस्ट्री पढ़नी है, कब आपको टेस्ट देना है, कब आपको बैकलॉग कवर करना है, तो सारी चीजें जो है वो स्मूथ लाइन चलती है। बट अगर आप एक टाइम टेबल नहीं बनाते हो ना, तो आपकी प्रिपरेशन जो है वो अप टू द मार्क हो ही नहीं पाती। अगर आपने किसी दिन अच्छे से पढ़ाई भी की होगी ना, तो भी आपको लगेगा that yes यार आज बहुत डिसऑर्गेनाइज्ड रहा, तो मैं कुछ प्रोडक्टिव नहीं कर पाया। तो in order to be productive it is always better to create a time table and the most important thing is बेटा कि उस टाइम टेबल को तुम फॉलो करो। तो मैं तुम्हारे लिए वो पूरा टाइम टेबल लेकर आई हूं, चाहे आप यूट्यूब से पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, चाहे बेटा आप ऑफलाइन के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो मैंने आपके लिए एक अलग टाइम टेबल बनाया है। और अगर आप ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करते हैं, आप कोई ऑनलाइन कोर्स में हैं, आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं, तो आपके लिए भी मैंने एक टाइम टेबल बनाया है। So basically I am going to share three different time tables for all the type of students. पर बेटा टाइम टेबल बनाना बहुत आसान है, उस टाइम टेबल को फॉलो करना इज द मेन पार्ट। तो सबसे पहले तुम्हें मुझे कमेंट सेक्शन में टाइम टेबल देखने से पहले ही बताना है, कमेंट करना है that yes अगर मैं ये टाइम टेबल देख रहा हूं या देख रही हूं तो I am going to follow this time table for sure. मतलब कि बेटा एक दिन की भी, एक दिन भी अगर तुमने कल पे छोड़ दिया ना कि यार छोड़ आज आज लेट हो गया है, कल से शुरू करेंगे, तो याद रखना कल कभी नहीं आता है। काल करे तो आज कर, आज करे तो अब। तो बेटा आपको आज से अभी से ही स्टार्ट करना है, तो तुम उसी, उसी कंडीशन के साथ टाइम टेबल देखोगे अगर तुम फॉलो करने वाले हो तो, ठीक है। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं एंड आप सभी के कमेंट्स मुझे बताएंगे कि how many students actually are dedicated. तो अगर हम टाइम टेबल की बात करें तो मैंने तीन डिफरेंट टाइम टेबल्स आपके लिए क्रिएट किए हैं। पहले उन स्टूडेंट्स के लिए जो ड्रॉपर्स हैं, जिन्होंने डेफिनेटली कहीं ना कहीं से तैयारी कर रखी है और अब वो सिर्फ अपनी, you know, अपनी प्रैक्टिस पे या फिर अपने रिवीजन के लिए इस पर्टिकुलर सीरीज को देख रहे हैं। तो बेटा आपके लिए मैंने एक अलग से टाइम टेबल बनाया है जो सिर्फ वाईटी के लेक्चर्स पे डिपेंडेंट है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ऑफलाइन पढ़ते हैं और ऑफलाइन कैसे हम अपनी पढ़ाई को मैनेज कर सकते हैं, उसके लिए मैंने एक अलग टाइम टेबल बनाया है। और अगर आप कोई भी स्टूडेंट है जो किसी ऑनलाइन क्लास से पढ़ते हैं, मुझसे पढ़ते हैं या कोई भी और जगह से ऑनलाइन कोर्स आपने ज्वाइन किया हुआ है, तो I have brought a time table for you, right? Yes. तो चलो वन बाय वन हम हर एक की बात करते हैं बेटा। बट ये टाइम टेबल देखने से पहले you really need to understand कि वो व्हाइट कोट पहनना ना इतना आसान नहीं होता। अगर वो इतना आसान होता तो हर एक इंसान उस व्हाइट कोट को पहन के आज प्राउड फील कर रहा होता। So if you have to wear that time, uh, white coat, my dear student, you have to work very hard. अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाना पड़ेगा, ओनली एंड ओनली then आप अपने ड्रीम को अचीव कर पाओगे। And with this let's start. अब अगर मैं आपसे बात करूं, कोई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो वाईटी से प्रिपेयर कर रहे हैं, तो उनको क्या करना है बेटा? आपको आप डेफिनेटली टॉपिक जो है ऑलरेडी हो चुका है, तो आपको सिर्फ एक रिवीजन चाहिए या फिर एक ब्रशिंग चाहिए कि जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं वो सारी चीजें रिवाइज हो जाएं। अब इसके लिए आपको वन शॉट्स देखने चाहिए या फिर बेटा आपको ऐसे लेक्चर्स देखने चाहिए जो यूट्यूब के ऊपर बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल है और बहुत अच्छा कंटेंट अवेलेबल है। इनफैक्ट मैंने ही बहुत अच्छा पढ़ाया है क्योंकि मैं कंटेंट के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करती हूँ। तो आप या तो ऐसा वन शॉट देखो जो छह से सात घंटे का हो, एक चैप्टर छह से सात घंटे में हो, क्योंकि बेटा एक दो घंटे के अंदर ना वो क्लियरिटी नहीं आ सकती है, वो सारी चीजें आपको नहीं मिल सकती हैं जो आपको जरूरत है, ठीक है। तो आप एक ऐसा वन शॉट देखें जो छह से सात घंटे का हो, या फिर किसी ऐसे टीचर ने जिसने दो या तीन पार्ट्स में उस एक चैप्टर को पढ़ाया हो। जैसे अगर आप मेरी फिजिकल की क्लासेस देखेंगे तो मैं दो से तीन पार्ट्स के अंदर हर एक चैप्टर को पढ़ाती हूँ, तो वहां क्या होता है, कॉन्टेंट के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होता, प्रॉपर क्वेश्चन प्रैक्टिस होती है, प्रॉपर कॉन्टेंट मिलता है, ठीक है। तो इस तरह के आपको लेक्चर्स को रेफर करना है, ठीक है। जो भी आपका फेवरेट एजुकेटर हो जिससे आपकी you know frequency match होती हो, आप उनसे पढ़ सकते हैं। अब आप कैसे पढ़ेंगे बेटा, सिक्स से सिक्स थर्टी एम के अराउंड आप अपना उठ सकते हो। ऑब्वियसली आप लेट उठते, लेट सोते हैं तो आप थोड़ा सा इस टाइम टेबल को आगे पीछे कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। What I want to say is six thirty से नाइन थर्टी एम तक बेटा आप अपना ना आधा लेक्चर देख सकते हैं। अगर तीन पार्ट्स वाला है तो दो पार्ट्स आपने देख लिए, इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। सो बेसिकली तीन साढ़े तीन घंटे का जो है वो पार्ट आप यहाँ पे फर्स्ट वीडियो देखेंगे। अब यार जब तुम इतना कंटेंट अपने दिमाग को देते हो ना तो तुम्हें एक ब्रेक की जरूरत पड़ती है, तुम लगातार नहीं पढ़ सकते and that is for sure, ठीक है। तो बेटा उसके बाद में आप एक ब्रेक लें, ठीक है, आप लंच करें, आप थोड़ा सा फ्रेशन अप हो, आप थोड़ा सा अपना माइंड को फ्रेश करें। उसके बाद में बेटा आपको सेकंड पार्ट देखना है वीडियो का, ठीक है, यानी कि आपका जो बाकी का पार्ट है उसको कंप्लीट करना है, ठीक है। अब ऑब्वियसली आधा एक घंटा ऊपर नीचे हो सकता है, आप उसको अपने टाइम टेबल में अरेंज कर सकते हैं। उसके बाद में बेटा थ्री थर्टी से फोर पी एम तक आप एक ब्रेक लीजिए। ये स्नैक ब्रेक है, ये शेक ब्रेक पता नहीं क्यों लग रहा है, it is a snack break, ठीक है। टी या स्नैक्स कीजिए और थोड़ा सा अपने पेरेंट्स से बात करें, थोड़ा सा वॉक कर लें, अपने माइंड को फ्रेश कर लें। इसके बाद में बेटा चार से आठ बजे तक तुम्हें प्रैक्टिस करनी है। चार घंटे में तुम्हें प्रैक्टिस के लिए दे रही हूं। अब इस प्रैक्टिस में तुमको क्या क्या करना है बेटा, प्रैक्टिस में तुम डीपीपीज कर सकते हो, ठीक है, जो भी आपका चैप्टर आपने करा है उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है तुम्हें। एंड मेरी एडवाइस ये होगी कि आप ना अपने पास एक ओएमआर शीट को फोटोकॉपी करके बहुत सारे फोटोकॉपीज उसके रख लो और टाइम बाउंड प्रैक्टिस करो। मतलब कि डीपीपी भी कर रहे हो तो उसमें भी तुम ओएमआर शीट को भरो, ठीक है। ऑल्सो चार घंटे हैं तो ऑब्वियसली आप एनसीईआरटी भी पढ़ सकते हो, जिस चैप्टर को आज कंप्लीट किया है उसी की एनसीईआरटी पढ़ो, ज्यादा टाइम लगेगा नहीं, ठीक है। So that is how you can do it. आठ से साढ़े आठ तक तुम डिनर करो। उसके बाद में बेटा साढ़े दस से ग्यारह बजे तक तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर सकते हो, तुम और क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आप कल का प्लान करना चाहते हो कि यार कल मेरे को क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, तो वो सारी प्लानिंग करो and then you can go to sleep by 11 PM। फिर आपको फिर से छह, साढ़े छह उठना है अगले दिन सुबह and you have to continue. This is how you are going to study the study if you are going to study from YouTube, ठीक है। एंड बेटा एक और चीज बता रही हूँ कि अगर आप यूट्यूब से पढ़ रहे हो तो ये जरूरी होता है कि आपने पहले अपना सिलेबस कवर किया हुआ हो, ठीक है। अगर आप फर्स्ट टाइम सिलेबस कवर कर रहे हो तो यूट्यूब से थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ऑर्गेनाइज्ड कोर्स नहीं होता, ठीक है, और शुरू में हमें एक गाइडेंस चाहिए होती है। तो अगर तुमने पहले किया हुआ है तो आई वुड रेकमेंड दिस, अगर नहीं किया हुआ तो I would say कि कोई तो बैच आपको डेफिनेटली ज्वाइन करना चाहिए, ठीक है। Yes, so you can take a screenshot. चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगला है बेटा, अगर आप ड्रॉपर हैं या फिर आप क्लास ट्वेल्थ के ही स्टूडेंट हैं, ठीक है, और आप एक ऑफलाइन कोचिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो अगर आप एक ऑफलाइन कोचिंग कर रहे हैं तो आप कैसे अपनी प्रिपरेशन को मैनेज कर सकते हैं। बेटा अगेन आप छह साढ़े छह के अराउंड अपना उठेंगे, उसके बाद में छह से सात बजे तक ब्रेकफास्ट करेंगे, थोड़ा एक्सरसाइज करेंगे, थोड़ा माइंड फ्रेश करेंगे, ठीक है, एंड uh, उसके बाद में सात से साढ़े आठ तक बेटा आप अपना रिविजन करेंगे। मैंने यहाँ पे बायो रिविजन लिखा है, बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, जो भी तुमने कल की क्लास, कल पूरा दिन में पढ़ा था उसको एक बार गो थ्रू कर सकते हो, ताकि ऑफलाइन में जब कोचिंग जाओ तो तुम्हें एटलीस्ट समझ आए कि टीचर क्या बोल रहा है, बिकॉज ऑलवेज पहली क्लास का रिविजन इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आप अपना रिवीजन करेंगे, आप इसे ना रिवीजन लिखें, आप इसे बायो रिवीजन ना लिखे, सिंपल रिवीजन लिखें। इसके बाद में नौ से दो बजे तक बेटा आपका कोचिंग टाइम हुआ, तो आप अपनी क्लासेस लेंगे प्रॉपर, जैसे क्लास में पढ़ा रहे हैं बिल्कुल वैसे पढ़ाएँगे। प्रॉपर पढ़ते हुए बेटा अगर आप ऑफलाइन जा रहे हैं तो मैं आपको बहुत ज्यादा एडवाइस करूँगी कि जो भी डाउट्स हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना डर लगता है कि वो अपने ना डाउट्स नहीं पूछते हैं टीचर से, शर्माते हैं, या फिर ऐसा लगता है कि यार वो मेरे बारे में क्या सोचेगा अगर मैंने इतना सिली डाउट पूछा। बेटा कोई डाउट सिली नहीं होता है, एंड एवरी टीचर अप्रिशिएट्स कि अगर आप अपने डाउट्स पूछते हैं तो, क्योंकि वो डाउट कभी ना कभी हमें भी आए होते हैं। मैं भी अपनी स्टूडेंट प्रिपरेशन जर्नी में थी, मुझे भी डर लगता था, मुझे लगता था कि यार मैंने अगर ये क्वेश्चन पूछा तो सब मुझ पे हंसेंगे, सोचेंगे कितना सिली डाउट है। But now I feel like that I should have asked, क्योंकि as a teacher I want कि स्टूडेंट्स मुझसे कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी है, पूछे। सो यू शुड आस्क, ऐसा कुछ भी नहीं होगा बेटा, क्योंकि करियर तुम्हारा है तो you have to work very hard for that. So थोड़ा सा उस कंफर्ट जोन से बाहर आओ and start asking doubts, that is very important, ठीक है। मुझे कमेंट्स में बताना कि तुम कौन से स्टूडेंट हो जिसको शाई फील होता है या जो डाउट्स एकदम खुला पूछ सकते हैं, ठीक है। यस, नेक्स्ट दो से तीन बजे तक ऑब्वियसली आप आओगे, थक जाओगे, थोड़ा रेस्ट करोगे, ब्रेक लोगे, ठीक है। आपके कोचिंग का टाइम इससे थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, उसके अकॉर्डिंग आगे पीछे मैनेज कर सकते हो आप, ठीक है ना। तीन से आठ बजे तक यू हैव फाइव आवर्स, आपने क्लास में क्या किया, आपको उसका रिवीजन करना है, आपको डीपीपी करनी है, आपको उसकी एनसीईआरटी पढ़नी है, आपको वो सारी चीजें कवर करनी है, and that is the most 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 important part. Ma'am अब हम क्या सिर्फ इतना ही करेंगे? हाँ बेटा मैं तुम्हें बता रही हूँ, जब तुम किसी कोचिंग को ज्वाइन करते हो ना, चाहे तो वो ऑनलाइन हो चाहे वो ऑफलाइन हो, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ उतना पढ़ना है जितना तुम्हें क्लास में पढ़ाया है, क्योंकि बेटा फिर तुम्हारे डेली टेस्ट होते हैं, तुम टेस्ट के लिए तैयारी करते हो ना, बस वो टेस्ट ही है जो तुम्हारा होल सिलेबस कवर करा देता है by the end of the year, ठीक है। तो इसीलिए जस्ट फोकस ऑन क्लास में क्या पढ़ाया है और तुम्हारा टेस्ट क्या है, टेस्ट के लिए प्रिपेयर करो, तुम्हारा होल सिलेबस वैसे ही प्रिपेयर हो जाएगा। सो दैट इज समथिंग जो आप अपना बहुत ज्यादा फोकस कर सकते हो जिस चीज पे, ठीक है। So this is something that you can do, ठीक है। उसके बाद में बेटा टेक अ थर्टी मिनट ब्रेक, ठीक है। उसमें तुम, अ, अपना यू नो डिनर कर सकते हो, ब्रेक ले सकते हो, मम्मी पापा से बात करो, फ्रेंड से बात करो, थोड़ा सा अपने माइंड को वो करो जो तुम्हें कंफर्टेबल फील कराए, ठीक है। उसके बाद में बेटा नौ से दस बजे तक तुम्हारा कोई बैकलॉग हो गया है, किसी दिन मिस हो गया, उसको कवर कर लो, नेक्स्ट डे प्लान कर लो, and that is how your day will end. तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, तुम्हें सिर्फ अपने टेस्ट की तैयारी करनी है, क्लास में जो कराते हैं सिर्फ उतना ही करना है। अगर आप उतना कर रहे हो, मैं तुम्हें बता रही हूँ, तुम्हारा सिलेबस बाय दी, मतलब जिस तरह से भी तुम जिस भी क्लास में कर रहे हो, ऑब्वियसली जनवरी फरवरी तक तुम्हारा सिलेबस डेफिनेटली वो कंप्लीट करा देंगे। उसके बाद में you will have two to three months जहां पर तुम मॉक टेस्ट दोगे, प्रैक्टिस टेस्ट दोगे, पार्ट टेस्ट दोगे, all India test series join करोगे, रिविजन करोगे, and that is how your syllabus will be completed with ample amount of practice. इसीलिए बोलती हूँ स्टूडेंट्स को टेंशन नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। यस, तो this is the time table that you can follow, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर ये आपको हेल्प करे तो, ठीक है। अब आए मेरे ऑनलाइन वाले बच्चे, मेरे ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए भी बिल्कुल ऑफलाइन वालों की तरह ही प्लानर है, ठीक है। अब वो ये बोलेंगे कि मैम हमारी क्लासेस तो रैंडम टाइम्स पे होती है, तो बेटा आपकी अगर क्लासेस रैंडम टाइम पे होती हैं तो वो डेढ़ से दो घंटे से ज्यादा की नहीं होगी, that is for sure, guaranteed है कि उससे ज्यादा तो नहीं होगा, है ना। तो मैंने तुम्हारे लिए यही लिखा है, फॉलो करो अपने क्लास के शेड्यूल को, ठीक है। मैंने तो दो दो घंटे बोला है, डेढ़ डेढ़ घंटे की भी क्लासेस होती है तुम्हारी, ठीक है। तो डेढ़ डेढ़ इसके अंदर तुम्हारा ब्रेक टाइम आ जा रहा है, ठीक है। तो तुम्हें two plus two plus two छह घंटे तुम्हें अपनी क्लासेस लेनी है, बट वो पढ़ाई नहीं है। पढ़ाई क्या होती है? सेल्फ स्टडी होती है। तो अब अगर तुम्हारी एक मॉर्निंग में क्लास हो रही है, एक आफ्टरनून में, एक इवनिंग में, तो बीच में भी टाइम होता है, तो तुम्हें साथ के साथ रिविजन करना पड़ेगा। अगर तुम्हारी कंटिन्यूस क्लासेस होती है तो सीधा शाम को रिविजन करो। जैसे तुम्हें तुम्हारी क्लासेस का स्केड्यूल है उस क्लासेस के हिसाब से आप अपने टाइम टेबल को मैनेज कर सकते हो। बस तुम्हें ये ध्यान रखना है कि छह घंटे की प्रैक्टिस, ये प्रैक्टिस से मेरा कहने का मतलब है self study, this is must. इसके बिना बेटा कुछ भी पॉसिबल नहीं है। This is one most important thing जो तुम बिल्कुल स्किप नहीं कर सकते हो, सेल्फ स्टडी। इस छह घंटे को तुम ये नहीं कह सकते मैंने पढ़ाई की है, ये छह घंटे को तुम कहते हो कि तुम पढ़ाई कर रहे हो, तो माइंडेड तुम्हें इस पर फोकस करना है, ठीक है। यस एंड बेटा प्लीज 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 जब भी तुम अपनी प्रिपरेशन कर रहे होते हो तो try to take a thirty minutes break, and that break is very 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 important. तो आई होप तुम उस ब्रेक को कॉम्प्रोमाइज नहीं करोगे, ठीक है मेरे बच्चा। यस, तो this is something that I wanted to tell you. I hope ये जो टाइम टेबल है वो आपको हेल्प करेगा। Let me know in the comments कि आप कौन सा टाइम टेबल फॉलो कर रहे हो एंड एवरीथिंग अबाउट इट, ठीक है। यस।
इसके अलावा इसके अलावा मेरे बच्चे मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगी, that is your NEET preparation से रिलेटेड। तो वो अभी आगे सेक्शन में आ रहा है कि आप कैसे ऑर्गेनाइज्ड कोर्स के लिए जा सकते हैं, अब वो उसे देखकर डेफिनेटली अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। ऑल्सो आपकी neet preparation अब बेटा बहुत ज्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए एंड उसी को ध्यान में रखते हुए I feel like that this is going to be the best thing for you बेटा। अगर आपका बैकलॉग हो गया है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, किसी में भी बेटा, तो आपको एक ऐसा ऑर्गेनाइज कोर्स चाहिए जहां पे आपके डाउट्स डिस्कशन हो सके, जहां पे एक कमिटेड टीम आपको पढ़ाए। हर एक चीज को ध्यान में रखते हुए आपके लिए एक फास्ट ट्रैक बैच भी लाया गया है जो सिर्फ और सिर्फ टू ट्रिपल नाइन का है बेटा। नीचे गए हुए लिंक से लोगे ना तो आपको ये टू ट्रिपल नाइन के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। यस, ये एक कमिटेड टीम आपको पढ़ाने वाली है, तो आपका पूरा बैकलॉग कवर हो सकता है with proper content and practice. Regular test होने वाले हैं, रेगुलर डाउट क्लासेस तुम्हारी स्केड्यूल्ड रहेंगी। I feel like that अब तुम्हें इससे ज्यादा लेट नहीं करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा मेरे बच्चे मैं आपको अगर बताऊं तो मुझे ऐसा लगता है कि यार अगर आप टू ट्रिपल नाइन में वो ले रहे हैं तो इससे बेटर है कि आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले। प्लस सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो बेटा आप ए सी फाइव कोड अगर कहीं पे मांगता है तो, नहीं तो नीचे लिंक से लोगे ना तो आपको ये पूरी सारी चीजें जो है वो आपको 50% ऑफ के ऊपर मिल जाएगी। और अगर आप 3000 वाले उस, अ, फास्ट ट्रैक बैच की बात करें बेटा, वो भी मिलेगा। आगे अगर कोई क्रैश कोर्स आ रहा है तो वो आपकी ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज सब कुछ इंक्लूड करके आपको 5000 के अराउंड जो है वो सारी चीजें मिल जाएंगी। मेरे पिछले बैचेस भी मिल जाएंगे। ऑल्सो आपको बस अपना, जब आप ए सी फाइव कोड यूज करेंगे या नीचे लिंक से लेंगे ना तो आपको एक मेल आएगा, उस मेल को आपको मुझे स्क्रीनशॉट शेयर कर देना है इस मेल आईडी पे। आपको मेरी पर्सनल मेंटरशिप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, जहां पे हमारा personal you know Zoom call के थ्रू मेंटरशिप सेशंस होंगे। आपको मेरे स्पेशली क्यूरेटेड माइंड मैप्स जो आपकी रिविजन में बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं वो भी आपको वहीं पे मिल जाएंगे, स्टडी मटीरियल भी मिल जाएगा। ये सब चीजें आपको मिल जाएंगी अगर आप नीचे दिए हुए लिंक से लोगे तो, ठीक है। And if you are planning कि यार अभी तक हमने कहीं पे ऑर्गेनाइज कोर्स नहीं किया है तो I feel like this is the best बेटा। इससे ज्यादा लेट अगर तुम करोगे ना तो तुम्हारा ड्रीम ही तुमसे दूर जाते जाएगा, बिकॉज अब लिमिटेड टाइम बचा है और अब अगर आप अपनी मेहनत में कहीं भी कोई भी कमी छोड़ते हो ना तो फिर बेटा बहुत ज्यादा दिक-, दिक्कत आने वाली है। So if you are planning then you can definitely go for it, ठीक है। ये वाला बैच भी आपको उसी के अंदर मिल जाएगा और अगर आपको सिर्फ एक बैच चाहिए तो आप ऑब्वियसली ये वाला भी बाय कर सकते हैं। इसका लिंक भी नीचे मिल जाएगा, कहीं कोड मांगे तो ए सी फाइव देना है, ठीक है। यस, इसके अलावा अगर आपके कोई छोटे ब्रदर सिस्टर है जो जेई या फिर फॉर that matter अगर हम neet की बात करें उसके लिए प्लान कर रहे हैं बेटा, तो उसके लिए भी एक अमेजिंग ऑफर है। पूरे दो साल का प्राइस सिर्फ नाइन ट्रिपल नाइन, दो साल का प्राइस नाइन ट्रिपल नाइन है, जिसके अंदर टेंथ के बोर्ड्स की भी तैयारी की, करी जाए, करवाई जाएगी बेसिकली। सो I feel like तुम्हें ये वाला मौका भी बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए, काफी अफोर्डेबल है और एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज्ड टीम आपको पढ़ाने वाली है।
क्लास टेंथ के बोर्ड्स के लिए भी प्रिपरेशन हो जाएगी। I feel like that you should think कि हाँ यार ये बेस्ट चीज है and you should buy, buy this. अगर आपको, अगर आपका कोई भी ब्रदर या सिस्टर नाइन टेंथ में है और इलेवेंथ के लिए मतलब फर्दर मेडिकल के लिए सोच रहा है तो। अगर आपको मेरे बैच के बारे में जानना है तो बेटा this is my batch, plus में मैं इस बैच में पढ़ा रही हूँ, फास्ट ट्रैक में भी मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ, आगे अगर कोई क्रैश कोर्स आएगा तो उसमें भी मैं आपको पढ़ाऊंगी। और ये वो सारी चीजें हैं, ये वो बैच है जो आपको मिल सकता है अगर आप पूरे प्लस सब्सक्रिप्शन को लेते हैं तो 50% ऑफ के साथ, ठीक है। यस, कोड आपको ए सी फाइव यूज करना है, नीचे लिंक दिया हुआ है उससे लोगे तो आपको ये मिल जाएगा। ये मत भूलना, स्क्रीनशॉट जो है वो बेटा प्लीज आप इसे यहाँ पर इस स्क्रीनशॉट को इस मेल आईडी पर शेयर कर देना। कहाँ गया mail ID? Okay okay sorry, हाँ, इस मेल आईडी पे शेयर कर देना। ओके, एंड और भी अगर कोई भी प्रॉब्लम है just let me know in the comment section, I will bring the solution to you. Till then you keep studying and keep working hard. All the very best.